मुख्य परीक्षा के लिए और आपने क्या-क्या किया? मेंस के लिए लोग कहते हैं कि उत्तर लेखन अभ्यास, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है।
हाँ सर। हम्म,
कितना ज़रूरी आप मानती हैं? तो करंट अफेयर की तैयारी के लिए स्पेशली आपने क्या किया, कहाँ से पढ़ा?
हाँ सर।
दोस्तों, संस्कृति आईएएस मोटिवेशनल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज आपकी मुलाकात होगी एक नई शख्सियत महिमा मिश्रा से। महिमा मिश्रा प्रतापगढ़ से हैं और अभी यूपीपीसीएस का जो रिजल्ट आया है उसमें सब रजिस्ट्रार बनी है। उनकी रैंक है सब रजिस्ट्रार में आठवीं। महिमा मिश्रा ने 2021 में बीए एलएलबी किया, लेकिन जज नहीं बनना चाहती हैं, वकील नहीं बनना चाहती हैं। उनका लक्ष्य है आईएएस बनना। फिलहाल तो अभी जैसा कि बात हुई सब रजिस्ट्रार बनी है और अपने प्रेरणा स्रोत मानती हैं अपने माँ के संघर्षों को। तो चलिए मुखातिब होते हैं हम महिमा मिश्रा जी से। महिमा, आपका बहुत बहुत स्वागत है संस्कृति आईएएस के इस यूट्यूब चैनल पर। और पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई आपके सिलेक्शन के लिए।
धन्यवाद सर।
आगे जैसा आपसे बातचीत हुई थी कि आप आईएएस बनना चाहती हैं, तो उसके लिए आपको शुभकामना भी।
हाँ सर। धन्यवाद सर।
तो सबसे पहले तो अपने बारे में आप संक्षेप में कुछ बता दें।
सर, मेरा नाम महिमा मिश्रा है, मैं प्रतापगढ़ से हूँ और मेरा चयन जैसा कि सब रजिस्ट्रार के पद पर हुआ है।
ठीक है,
अ, मैं समाज की सेवा करना चाहती हूँ और अभी बहुत कुछ आगे करना चाहती हूँ अपने देश के लिए। तो मुझे लगता है कि सिविल सर्विसेज के थ्रू ही मैं ये काम कर पाऊँगी। तो
ठीक है। 2021 की आप ग्रेजुएट हैं, 2023 का ये एग्ज़ाम है जिसको आपने क्रैक किया है।
हाँ सर। हाँ सर।
2022 आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है जिसमें आपने प्रीलिम्स दिया, बट प्रीलिम्स में आपका सिलेक्शन नहीं हुआ।
हाँ सर।
तो आप ज़रा ये बताइए हमारे विद्यार्थियों को कि प्रीलिम्स फर्स्ट अटेम्प्ट में आपका नहीं हुआ, लेकिन आपने तैयारी की भी थी प्रीलिम्स देने से पहले प्रीलिम्स के लिए या फिर नहीं की थी? 2021 में आपका ग्रेजुएशन हुआ, 2022 में आपने अटेम्प्ट ले लिया,
Yes sir.
प्रीलिम्स में नहीं हुआ। 2023 में आपने प्रीलिम्स भी क्वालिफाई किया, मेंस भी क्वालिफाई किया और फाइनली आपने क्रैक किया, आप सब रजिस्ट्रार के रूप में सामने हैं। तो प्रीलिम्स की तैयारी आपने कब की, मेंस की तैयारी आपने कब की, ज़रा बताइए हमारे विद्यार्थियों को, कब आपने शुरू किया?
सर अ, मैंने तैयारी तो ग्रेजुएशन के बाद, मेरा सितंबर 2021 में ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया था, उसके बाद से मैं पढ़ रही थी, पर फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने सिलेबस भी नहीं कंप्लीट किया था, इवन प्रीलिम्स का भी। बस ये था कि फॉर्म भर दिया है तो एक बार दे के देखते हैं कि क्या हो, होता है। उस दौरान मैंने संस्कृति आईएएस की टेस्ट सीरीज़ भी ज्वाइन की थी प्रीलिम्स के लिए।
अच्छा,
हाँ सर, जिसने मुझे हेल्प की थी कि मैं कट ऑफ के थोड़ा ही मार्क्स कम थी कट ऑफ क्लियर करने के। फिर सर, फिर मैंने पूरे साल डेडिकेटेड होके सिविल सर्विसेज के लिए पढ़ाई की और आज मैं इस पद पर चयनित हूँ।
संस्कृति आईएएस की टेस्ट सीरीज प्रोग्राम आपने ज्वाइन किया था,
हाँ सर।
तो आप ज़रा बताइए आपका अनुभव कैसा रहा? टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं और ख़ास तौर से तब जब उनकी तैयारी नहीं हुई रहती है, और आप भी बिना तैयारी के कूद पड़ी थी टेस्ट सीरीज में, तो आप डीमोटिवेट नहीं हुई टेस्ट सीरीज़ दे करके? आपको अच्छे अंक नहीं मिलते थे, आपकी अच्छी रैंक नहीं आती थी, बहुत सारे स्टूडेंट डीमोटिवेटेड हो जाते हैं।
सर शुरू के एक दो टेस्ट में तो मुझे डिमोटिवेशन हुआ कि नहीं, मुझे इतनी सारी चीज़ें नहीं आ रही हैं। फिर मैंने धीमे धीमे मुझे लगा कि जो चीज़ें मैं कर सकती हूँ, जैसे कुछ पोर्शन मेरे अच्छे थे, पॉलिटिकल पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, तो मैंने सोचा कि इन्हीं सब पे बहुत अच्छे से अपनी कमांड कर लेती हूँ कि अगर कुछ सब्जेक्ट्स में नहीं भी जो नहीं तैयार कर पाई हूँ तो ये चीज़ें मेरी इतनी अच्छी नहीं कि मेरे यहाँ पे क्वेश्चंस ना गलत हों। इसके अलावा सर मेरा सी सेट का पोर्शन काफ़ी ठीक है, तो मुझे यहाँ पे अच्छे मार्क्स मिल जाते थे, तो मुझे वो भी मोटिवेट करता था। और यहाँ के जो टेस्ट क्वेश्चन के स्टैंडर्ड थे।
प्रीलिम्स में टेस्ट सीरीज़ का जो प्रोग्राम था उसमें सी सैट में आपको अच्छे अंक मिलते थे।
हाँ सर, मुझे
सी सैट भी इस परीक्षा की बड़ी बाधा है। बहुत सारे स्टूडेंट तो सी सैट से डरते हैं या सी सैट से डरते नहीं हैं, जो लोग ओवर कॉन्फिडेंट रहते हैं, तो बहुत सारे लोग रह जाते हैं सी सैट में।
हम्म, हम्म।
तो सी सैट आपका अच्छा होने का कारण क्या है? उसमें आपने स्कोर कर लिया बिना तैयारी के।
सर अ, मेरा मैथ्स और रीजनिंग का पोर्शन ठीक है, तो मैं उससे और हिंदी, चूँकि मैं यूपी बोर्ड से पढ़ाई की हूँ तो मुझे हिंदी व्याकरण अच्छे से आता था, इंग्लिश व्याकरण के भी जो क्वेश्चन होते थे तो मैं इन सब पोर्शन को ही मिला के, मतलब मुझे ये था कि 35 क्वेश्चन किसी भी तरह समहाउ कर लेने हैं।
ठीक है,
मैं पूरे क्वेश्चन भी नहीं अटेम्प्ट करती थी, 50 से 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, जिसमें कि मुझे कम से कम, मतलब मेरा ये रहता था कि 35 क्वेश्चन मुझे बस क्लियर करने हैं, मुझे ये नहीं था कि मुझे 80 में से 80 ही करने हैं।
चलिए स्ट्रेटजी पर आने से पहले बीए एलएलबी लोग करते हैं तो मन में रहता है लॉ कानून की पढ़ाई कर रहे हैं तो जज बनेंगे। तो आपके मन में ये बात क्यों नहीं आई? जज आप क्यों नहीं बनना चाहती?
सर, कॉलेज के शुरुआती दिनों में मुझे था कि मैं जेब की प्रिपरेशन करूँगी क्योंकि मेरे सारे फ्रेंड्स ही वही कर रहे थे।
ठीक है।
पर थर्ड मैं हॉस्टल में रहती थी तो फिर थर्ड ईयर आते आते हम लोग को इवेंट ऑर्गेनाइज़ कराने होते थे, प्लस हॉस्टल के जो भी काम होते थे, तो मैं मैंने देखा कि मेरे अंदर वो सारी क्वालिटीज़ हैं जिससे मैं मैनेजमेंट अच्छे से कर सकूँ और लीडरशिप की क्वालिटी भी मुझमें थी।
हम्म।
तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे जे की तरफ ना जाके सिविल सर्विसेज की तरफ जाना चाहिए।
मतलब जुडिशियरी आपकी चॉइस बनते बनते रह गई,
हाँ सर।
आप शिफ्ट कर गई सिविल सर्विसेज की तरफ।
जी सर। जी सर।
ठीक है। प्रीलिम्स की तैयारी के लिए कितना समय चाहिए होता है ग्रेजुएशन के बाद? बी एल एल बी के दौरान भी आपने कुछ पढ़ा था प्रीलिम्स के लिए?
सर, मैंने एन सी मैं फोर्थ ईयर से एन सी आर टी पढ़ना शुरू कर दी थी, बट बहुत सीरियस होके मैंने पढ़ लिया था।
पाँच साल का कोर्स होता है, फोर्थ ईयर और फिफ्थ ईयर में आपने एन सी आर टी।
हाँ सर, पाँच। हाँ सर, क्योंकि कोविड टाइम था तो घर पे ही रह के पढ़ाई होती थी तो ऑनलाइन, तो समय मिल जाता था घर पे, तो मैं एन सी आर टी पढ़ना जब इंटरेस्ट आ गया कि नहीं अब यही करना है, अब शिफ्ट नहीं करना कहीं और, तो फिर मैंने एन सी आर टी पढ़ना शुरू किया कि मुझे अपना बेसिक सही करना है।
तो एन सी आर टी आपने पढ़ना शुरू किया कि आपने पढ़ करके समाप्त भी किया?
तो <laughs> सर पढ़ा, लेकिन पढ़ के समाप्त भी किया, पर पूरी तरीके से समझा नहीं था।
समझा नहीं था।
हाँ सर।
तो क्या उसके बाद फिर दोबारा आपने एन सी आर टी पढ़ी या फिर छोड़ दिया कि एक बार एन सी आर टी से हम गो थ्रू कर चुके हैं?
नहीं सर, मैंने फिर जब मैंने फ़र्स्ट अटेम्प्ट प्रीलिम्स का दिया, मेरा नहीं हुआ, तो फिर मुझे ये था कि अब मुझे सिर्फ प्रीलिम्स नहीं देखना है, अब मुझे फाइनल सिलेक्शन चाहिए।
हम्म हम्म ठीक है।
तो मैंने सिर्फ मैंने देखा कि मेंस के लिए एन सी आर टी पढ़ना ज़रूरी है, आपका बेसिक अच्छा हो जाता है। तो फिर मैंने फिर एक साल पूरा डेडिकेटेड होकर एन सी आर टी पढ़ा, फिर जो भी बुक्स हैं ये सारी सारी चीज़ों को फिर फॉलो किया।
तो एन सी आर टी को आप महत्व देती हैं सिलेक्शन में, आपके सिलेक्शन में भी वह सहायक रही,
हाँ सर।
मुख्य परीक्षा में भी सहायक रही।
हाँ सर। हाँ सर।
अच्छी बात है। मुख्य परीक्षा के लिए और आपने क्या-क्या किया?
क्या स्ट्रेटजी आपकी थी, विद्यार्थियों को ज़रा बताएंगी तो लाभान्वित होंगे।
सर मैंने सबसे पहले तो सिलेबस को बहुत अच्छे से देखा। सिलेबस मैंने अपने कमरे में चिपका लिया था। मैं लाइब्रेरी जाती थी तो वहाँ पर भी अपना ये था कि मेरे जो सीट थी वहाँ पे पेपर फाइव और पेपर सिक्स चूँकि नए जुड़े थे तो मैंने उसका सिलेबस वहाँ पे चिपका के रखा था। तो मैं सिलेबस देखती चलती थी हर एक पॉइंट से और मैंने उसकी जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं सब सब्जेक्ट्स की वो पढ़ी थी। प्लस साथ में ही मैंने गूगल किया था हर एक टॉपिक पे। फिर मैंने एक एक पेज की ए फोर शीट में मतलब दो तीन रीडिंग के बाद में जब मुझे लगा कि इतना क्रक्स तो मुझे लिखना ही लिखना है तो मैंने उसकी नोट्स बना के रखी थी, उसी का रिवीजन किया था लास्ट मोमेंट में।
ठीक है। मेंस के लिए लोग कहते हैं कि उत्तर लेखन अभ्यास, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है।
हाँ सर। हम्म।
कितना ज़रूरी आप मानती हैं, ईमानदारी से बताइएगा, कितना आंसर राइटिंग आपने किया था?
सर मैं मेन आंसर राइटिंग को बहुत ही महत्वपूर्ण मानती हूँ इस पूरी सिविल सर्विसेज के जर्नी में, क्योंकि यहीं से आपकी मेरिट डिसाइड होती है। आपको रैंक भी इसी के बेसिस पे मिलती है। पढ़ना ही सब कुछ नहीं होता है, अगर आप उसको अभिव्यक्त नहीं कर पा रहे हो तो फिर उस पर आप, क्योंकि एग्ज़ामिनर आपकी कॉपी देख रहा है, अगर आपने उसमें अच्छे से नहीं लिखा है या बहुत लोगों के सवाल छूट जाते हैं, शुरू शुरू में मेरे भी छूटते थे, फिर मैं सर डेली ही आंसर राइटिंग करती थी। मेरा ये था कि दो घंटे या तीन घंटे में मुझे पूरा एक पेपर कंप्लीट करना है। तो मैं बहुत ही महत्वपूर्ण मानती हूँ, क्योंकि पढ़ना तो सही है, लेकिन जब तक आप लिखोगे नहीं आपको अपनी गलती नहीं पता लगेगी कि मैंने ये लिखा, मुझे ये भी लिखना चाहिए था, ये भी ऐड करना चाहिए था।
आंसर राइटिंग कब आपने शुरू किया?
सर
प्रीलिम्स से पहले या प्रीलिम्स के बाद?
सर जब मैंने प्रीलिम्स 2022 दिया था तो मुझे मेंस का कोई आइडिया नहीं था, तो मैंने संस्कृति आईएएस का जो मेंटोरशिप प्रोग्राम था उसका ऑनलाइन क्लासेस यहाँ प्रयागराज सेंटर में आके की थी।
ओके ओके।
हाँ, तो सर मुझे, मैंने क्लासेस तो कुछ ही दिन के लिए थी, लेकिन मुझे एक आइडिया लगा कि कैसे मैं अपने मतलब आंसर्स को और अच्छा कर सकती हूँ, कैसे स्टार्टिंग करनी है, कैसे भूमिका लिखनी है।
Sanskriti IAS के मेंटरशिप प्रोग्राम से, मेंस के मेंटरशिप प्रोग्राम से आपको आंसर राइटिंग का आइडिया हुआ।
हाँ सर। हाँ सर। आइडिया लगा। फिर मैंने उसके बाद से थोड़ा-थोड़ा लिखना शुरू किया था, लेकिन ज़्यादा कायदे से तो प्रीलिम मतलब 2023 में जब मेंस हुआ तब मैंने एकदम डेडिकेटेड होके कि नहीं तीन घंटे सुबह लिखना है, कभी शाम में लिखना है, वो तीन घंटे तो देने ही देने हैं।
ठीक है।
हाँ सर।
तो 2023 में ऑप्शनल तो हट चुका था,
हाँ सर।
जो पांचवा और छठवां पेपर था यूपी स्पेशल, तो उसके लिए मेरे ख्याल से जगह जगह से आपने मैटर को कलेक्ट किया।
कलेक्ट।
कोई उसका संस्थागत कोई स्टडी मटेरियल तो उपलब्ध नहीं था, या कुछ और आपने किया?
कुछ आप जोड़ना चाहेंगी? संस्कृति आईएएस ने भी पाँचवां और छठवें पेपर के लिए दो पुस्तकें
हाँ सर।
मार्केट में लॉन्च किया था, तो कहीं से आपको सहायता मिली इन पुस्तकों से?
हम्म। सर किताबों से तो सहायता मिली थी, बट संस्कृति आईएएस की बुक का मुझे थोड़ा देर में पता लगा था। तब तक मैं कुछ एक दो कोचिंग इंस्टीट्यूट की पुस्तक ले चुकी थी।
अच्छा, बहुत ठीक से नहीं देख पाई थी आप।
हाँ सर, मैं बहुत अच्छे से गो थ्रू नहीं हो पाई थी, बट लास्ट में मैंने देखा था उसकी जो मैपिंग वगैरह थी वो मुझे काम आई थी आंसर राइटिंग में लास्ट में, तो ये ये मुझे हेल्प मिली थी इससे।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
मैपिंग बहुत अच्छी है इस किताब में।
ठीक है। फिर तो मेंस आपने क्वालिफाई किया।
हाँ सर।
अब आपके पास समय बहुत ज़्यादा नहीं था। अपने पर्सनालिटी पर कब आपने काम शुरू किया? इंटरव्यू की तैयारी के लिए आपने क्या किया? मेंस का रिज़ल्ट आने के बाद या मेंस के रिज़ल्ट के पहले से कुछ आपने तैयारी शुरू कर दी थी?
सर वैसे रिज़ल्ट आने के पहले तो मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत स्टूडेंट, क्योंकि ये रहता है ना कि होगा कि नहीं होगा, नहीं होगा तो फिर से पूरी वही जर्नी स्टार्ट करनी है।
हम्म, बिल्कुल।
तो मैं भी वैसे ही थी, तेईस दिसंबर को रिज़ल्ट आया था, तब तक कुछ नहीं था कि होगा कि नहीं होगा। फिर जब रिज़ल्ट आया तब लगा कि नहीं अब पर्सनालिटी पे भी कुछ काम करना पड़ेगा, ऐसा तो नहीं चलेगा। सर फिर
तो कैसे आपने किया, क्या किया?
सर पहले तो मैंने वीडियोस देखे जो भी यूट्यूब पे पड़े हुए थे, तो उसके बाद मैं उससे देखती थी कि मैं कैसा जवाब दे सकती हूँ।
ठीक है।
वीडियोस बनाती थी खुद के, मेरे फ्रेंड्स थे उनको दिखाती थी कि मैं ऐसे बोल रही हूँ, क्या ठीक है इसका, और क्या सेल्फ एनालिसिस भी करती थी कि मैं ये बोल रही हूँ लेकिन आगे और क्या ऐड कर सकती हूँ इसमें अपने साइड से।
हम्म। हम्म हम्म।
सर फिर मैंने मॉक इंटरव्यू भी ज्वाइन किया था, मैंने संस्कृति आईएएस में भी दिया था मॉक इंटरव्यू।
संस्कृति आईएएस के मॉक इंटरव्यू प्रोग्राम में आप शामिल थी।
हाँ सर, दोनों। हाँ सर।
तो क्या रहा संस्कृति आईएएस के मॉक इंटरव्यू में? कुछ सवाल ऐसे पूछे गए जो आपको सीधे बोर्ड में मिले रियल इंटरव्यू के, या फिर बिल्कुल खाली चला गया? किस तरह से आपको कोई सहायता मिली या नहीं मिली?
सर सहायता तो मुझे मिली। अ, बेशक आयोग में इतना टफ लेवल के सवाल नहीं पूछे गए थे, लेकिन यहाँ पर इतना प्रे, जो प्रेशर होता है एक क्रिएट करने के बाद कि अगर इतने प्रेशर को आप झेल के आंसर दे पा रहे हो तो निश्चित ही आप आयोग में तो अच्छे से दे ही सकते हो।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
संस्कृति आईएएस में मुझसे जो भी सवाल पूछे गए थे, खासकर मैम मानसी मैम ने जो भी सवाल पूछे थे मुझसे विमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड, और चूँकि मैंने अपनी हॉबी टीचिंग बताई थी तो जो सवाल पूछे गए थे मुझे कुछ वही एग्जैक्ट तो नहीं लेकिन उसी उसके डिफरेंट डायमेंशन से सवाल वहाँ भी पूछे गए थे।
हम्म हम्म
तो मुझे लगता है कि मुझे आई जो मैंने यहाँ पे मॉक दिया था वो काम आया था।
अच्छा अच्छा।
हाँ सर।
मॉक इंटरव्यू के बाद जो आपको फीडबैक दिया गया था, तो उस फीडबैक में कुछ आपको याद हो कि क्या मिला था और क्या काम आया?
हम्म।
सर, मुझे ये बोला गया था कि करंट अच्छे से तैयार कर लो, क्योंकि मैं करंट पे न्यूज़पेपर देखती थी पर बहुत अच्छे से नहीं देख पाई थी।
ठीक है।
तो ये मुझे एक काम आया कि मैंने current affairs पे काम किया। प्लस चूँकि मैं लीगल बैकग्राउंड से हूँ तो यहाँ पे जो भी सवाल पूछे गए थे विमेन से रिलेटेड, विमेन लॉ से रिलेटेड, या फिर रिसेंट में जो चेंजेस हुए हैं I P C, C R P C and C P C evidence act में, तो मुझे यहाँ पे बोला गया था कि आप उसको अच्छे से गो थ्रू हो जाइएगा।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो फिर मैंने उसे अच्छे से देखा था और आयोग में मुझसे ऐसे सवाल पूछे भी गए थे जिनका मैं अच्छे से जवाब दे पाई।
करंट अफेयर का नाम आपने लिया तो बात याद आई। करंट अफेयर का महत्व प्रीलिम्स में, मेंस में, इंटरव्यू में, सब में है। तो करंट अफेयर की तैयारी के लिए स्पेशली आपने क्या किया, कहाँ से पढ़ा?
Yes sir.
न्यूज़पेपर भी आपने पढ़ा या नहीं पढ़ा? पढ़ा तो कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ा?
सर, मुझे लगता है कि हर एक एस्पिरेंट जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहा है उसके लिए न्यूज़पेपर तो मस्ट है। न्यूज़पेपर पढ़ना मतलब उसकी आदत में शामिल होना चाहिए, जैसे कि डेली उठना, कुछ भी पढ़ना, किताबें पढ़ना, उसके साथ में एक घंटे तो आपको न्यूज़पेपर को देना ही पड़ेगा। सर, मैं पर्सनली द इंडियन एक्सप्रेस पढ़ती थी और ये मुझे प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों में काम आया, क्योंकि मुझे डेटा, फैक्ट्स सारी चीज़ें किताबों से मिलती हैं, बट किताबें स्टैटिक पार्ट हैं, लेकिन आपको आयोग में अच्छे नंबर चाहिए तो आपको करेंट का डेटा डालना पड़ेगा कि आप अप टू डेटेड हो, क्योंकि किताबों के आंसर सबने वही किताबें पढ़ी हैं, बट आप न्यूज़पेपर से क्या निकाल पाए हो और उसको आप कितने अच्छे से एक्सप्रेस कर पाए हो। मैं उसको नोट डाउन करते चलती थी अपनी नोटबुक में और मैं उसी से गो थ्रू होती गई। बाकी मैगज़ीन्स भी मैं कोई भी एक मंथली मैगज़ीन ले लिया करती थी, उसे भी पढ़ती थी, ताकि न्यूज़पेपर में मैंने जो चीज़ें पढ़ी हैं उसका रिवीजन हो जाता था और कुछ भी अगर चीज़ें छूटी हैं तो वो भी कवर अप हो जाती थी।
ठीक है।
हाँ।
परिवार के लेवल पर अगर आपसे पूछा जाए कि किसका सपोर्ट आपको सबसे ज़्यादा मिला? आप तीन बहनें हैं और एक भाई है, माँ, पिताजी, अगर पूछा जाए तो इसमें से किसका सपोर्ट आपको सबसे ज़्यादा मिला और किस तरह से मिला?
सर, मेरी सफलता का मैं अपना पूरा श्रेय अपनी मम्मी को देना चाहती हूँ, क्योंकि मेरी मम्मी इमोशनली, मेंटली हर तरीके से मेरे साथ थी। कभी मुझे लगता था कि नहीं अब ये नहीं करते हैं, कुछ भी कर लेंगे, लेकिन मम्मी का था कि नहीं तुम लोग को, तुमको ये करना है और तुम कर लोगी। मतलब मुझे खुद पे उतना कॉन्फिडेंस नहीं था जितना मम्मी को मुझ पर कॉन्फिडेंस था कि तुम कर ले जाओगी।
अच्छा, मम्मी आपकी पढ़ी लिखी हैं,
हाँ सर।
तो जो उनकी अपनी पढ़ाई लिखाई है तो सीधे तौर पर भी उसका कोई फ़ायदा आपको मिला क्या?
सर, जब हम लोग छोटे थे, फिफ्थ फिफ्थ इनफैक्ट एट्थ तक मम्मी पढ़ाती थी। आ, सारी चीज़ों को पढ़ाना, मतलब पढ़ने के लिए मोटिवेट करना, एकदम टू द टाइम कि नहीं अगर सात बजे हम लोग का स्कूल जाना है तो उस टाइम पे रेडी हो के, मम्मी की तबीयत नहीं भी सही है तब भी हम लोग को रेडी करके, कभी भी ये ना हो कि तुम लोग स्कूल से एबसेंट रहो। और फिर पढ़ाने लिखाने का कि वर्क कंप्लीट होना चाहिए, हैंड राइटिंग के लिए डांटती थी कि हैंड राइटिंग अच्छी होनी चाहिए। तो मम्मी का हर तरीके से योगदान है मेरी सारी अभी तक की जर्नी में।
अपनी दो बहनों, एक भाई और हमारे स्टूडेंट्स को, एस्पिरेंट्स को क्या संदेश देना चाहेंगी?
हाँ। सर, मैं बस यही कहना चाहूँगी कि जो भी लोग इस चीज़ की सिविल की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो मो, हमेशा मोटिवेटेड रहें और सेल्फ़ कॉन्फिडेंस रखें। सेल्फ़ कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज़ है जो इस पूरी जर्नी में बहुत काम आती है। कभी कभी आपको लगेगा कि नहीं मुझसे नहीं होगा, छोड़ देते हैं, कुछ भी कर लेते हैं, तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा और पढ़ाई डेली करनी पड़ेगी। ये नहीं कि कभी आप मोटिवेटेड हो गए तो बारह घंटे पढ़ लिया, फिर तीन दिन कुछ पढ़ा ही नहीं। तो आप यही सब चीज़ें करें तो आप निश्चित ही समय लग सकता है पर सफलता ज़रूर मिलेगी आपको।
जरूर मिलेगी सफलता।
हाँ सर।
ठीक है। संस्कृति आईएएस की ओर से और मेरी ओर से आपको बहुत बहुत शुभकामना और आपके भविष्य के लिए जो लक्ष्य आपने, जो गोल आपने सेट किया है, आपको आईएएस बनना है, उसके लिए भी आपको बहुत बहुत शुभकामना।
धन्यवाद सर। धन्यवाद सर।